शेहद और लहसुन दोनों के अपने अपने लाब हैं और कुछ परिस्तितियों में नुक्सान भी लेकिन इन दोनों का साथ में सेवन करने से जरूर आपा सकते हैं सेहत से जुड़े ये पांच फायद दे लेकिन पहले जानेए कि कैसे करें लहसुन और शहद का साथ में सेवन दैश लहसुन को छील कर इसकी कली को हलका सा दबा कर कूट ले और फिर इसमें शहद मिलाईए कुछ देर के रखने के बाद लहसुन में जब शहद अंदर तक भर जाए तब इसका सेवन करें ध्यान रहे कि इसका सेवन आपको सुबह खाली पेट करना है अब जानिए इसके सेवन से होने वाले यह पांच लाब दैश एक प्रतिरोधक्ता अगर आपकी प्रतिरोधक्षमता में कमी आई है तो इसका सेवन शुरू करें शरीर की रोग प्रतिरोधक्ता बढ़ाने के लिए इसका उप्योग बेहत फाय देमंद साबित होगा दो इंफेक्षन किसी भी तरह के फंगल इंफेक्षन से बचने के लिए यह लाबकारी है एंटी फंगल और एंटी वैक्टीरियल गुनों से भरपूर या मिश्रन आपक किसी भी प्रकार के इंफेक्षन से बचाय रखने में सहायक है तीन कोले स्ट्रॉल शेहद और लहसुन दोनों ही कोले स्ट्रॉल को कम करने में अहम भूमिकाने भाते हैं यह हिर्दे की धंग्नियों में जमे हुए कोले स्ट्रॉल को भी कम करने में मददगार साबित होता है चार खराश गले की समस्याएं जैसे खराश वह सूजन आदी में इसका उप्योग फायदे मंद है एंटी इंफलेमेटरी गुणों के कारण यह आपको पूरी तरह से राहत दिलाने में सहायक होगा पाच सर्दी सर्दी जुकाम बखांसर से बचने के लिए इस मिश्रण का प्रयोग फायदे मंद है तासीर में गर्म होने के कारण यह सर्दी जनित रोगों से आराम दिलाने में काफी कारगर है